नमस्कार मैं हूँ अंकोर और आप देख रहे हैं सत्त हिंदी का नियोज बुलेटिक एक नजर अब तक की सुख्यों पर भारतिय क्रिकेटर हार्दिक पांडे को IPL टीम मुममई इडियन्स का कप्तान मना गया है इससे पहले तक भारतिय टीम के कप्तान रोहिश शर्मा इस ट प्तानापूर कोर्ट परिशर के अंदर एक विचारा धीन कैदी की दिन दहाडे गोली मार कर हत्या करती गई दैनिक भासक के मुताबिक कैदी को बेउर जिले से पेशी के लिए लाए गया था तबी दो बदमाशों ने 6 राउंड गोली चलाकर कैदी को मौत के घाट उतार उसकी मौके पर ही मौत हो गई वारदात के समय कैदी के साथ पुलिस के पांच सिपाई भी मौजूद थे मामले में दो आरोपी गरफतार किये गए हैं बीजेपी ने शुक्रुबार को काहा कि उत्तपदेश में बिहार के मुख्यमंत्री नीतिश कुमार की रैली फिलॉप शो होने वाली थी इसे देखते हुए जंतादल उनाइटेड ने कारकरम रद कर दिया है दूसरी तरफ जेडियू का कहिना है कि योगी आधितिनात की सरकार ने रैली करने की इजाज़ात नहीं दी हाला कि बीजेपी ने जेडियू की इस आरोप को खारिज कर दिया है बता दिन नीतिश कुमार की ये रैली उत्तपदेश की रोहनिया विधानसवा शेत्र में 24 दिसम्मर को होनी थी रोहनिया विधानमंत्री मोधी के लोकसवा शेत्र वारांसी के अंदर आने वाली सीट है एक दिन पहले जनतादल यूनाइटिट ने ये दावा किया था कि इस्थानिये प्रशाषन ने रैली की इजाज़त देने से अंकार कर दिया था इसलिए वो ये कारकरम आयोजित नहीं कर पा रहे हैं बिहार के पूर्म रिटी सियम और सांसद सुशील कुमार मोधी ने समाचर एजनसी पीटियाई से कहा जेडियू को ये ऐसास हो गया था कि रैली में कम लोग आएंगे और ये एक फ्लॉप शो होने जा रहा है इसलिए उन्होंने ये रैली रद कर दी उत्तवदेश के सोन भद्र में बीजेपी के स्थानिय विधायक रामदुलारे गोन को MP MLA कोट ने बलातकार के एक मामने में 25 साल की सजा सुना दिये है और 10 लाग रुपे जुर्माना लगाया है तीन दिन पहले दोशी करार दिये जाने के बाद ही रामदुलारे को हिरासत में ले लिया गया था सोन भद्र के पुलिस अधिक्षक एश्बिर सिंग ने वीबीसे से बात करते हुए कहा साल 2014 में सोन भद्र की मयूरपूर थाने में पोक सो एक्ट के तहट रामदुलारे के खलाफ मुकदमा हुआ था इसकी पूरी वेवेशना थाना इस्तर पर की गई और सबूत अधालत के समक्ष पेश के गए अब माननी अधालत ने विधाय को दोशी करार दिया है मदबदेश राजितान और 36 गर जीतने के बाद बीजेपी ने जो सीम बनाये थे उनको लेकर लगातार चर्चाय चल नहीं है कहा दारा है कि बीजेपी हाई कमान ने इन तीनों राज्यों में सीम और डेप्टी सीम काफी सोच समझ कर बनाये है जो राजनीतिक पंडितों के लिए काफी आश्चरे वाला रहा है लेकिन तीनों राज्यों में सीम पंद का चैन आश्चर से जादा रणनीतिक है जिसका उद्देश और संदेश संबंदित राजी की राजनीति से कहीं आगे दिखाई दे रहा है इंडिने एक्सपेस के अनुसार सीधे शब्दों में कहें तो तीन मुख्यमंत्रियों के लिए भाजपा की पसंद सिर्फ मद्द प्रदेश और आश्थान में जाती संतुलन या 36 गड़ में आदिवासी वोटों को और मजबूत करने तक सीमित नहीं है 36 गड़ के लिए एक आदिवासी मुख्यमंत्री विश्ण देव साई का एक्चैन पूर्ण मास्टर स्टोक बता जा रहा है भाजपा ने 36 गड़ के सरगुजा और बस्तर के आदिवासी इलाके में 26 में से 22 सीटे जीती हैं जिससे पता चलता है कि कैसे आदिवासी ने भगवा पार्टी को बड़े पैमाने पर वोट दिया है बता दें 36 गड़ किसी अनिराज जैसा नहीं है इसकी सीमा साथ अनिराज्यों के आदिवासी जिलों से लगती है इनिरे एक्सपरस ने कहा है कि ऐसे में कहा जा सकता है कि बीजेपी हाई कमान की अब सीधी निगहा लोकसबाचनाव 2024 पर है क्यूंकि अनुसीची जनजातियों के लिए 47 लोकसबाच सीटे आरक्षित हैं उनमें से 40 पूर्वत्तर राज्यों के बाहर है बीते 13 दिसम्बर को संसत की सुरक्षा में सेंज लगाने के मामले में दिल्ली पुलिस की FIR में दर्ज जानकानिया सामने आई है संसत पर 2001 में हुए हमले की 22 बरसी के मौके पर सुरक्षा में सेंज लगा कर कैसे ये लोग सदन तक पहुंचे थे और उनकी क्या तयारियन थी इसे FIR में दर्ज विवरन से समझा जा सकता है FIR दर्ज किये जाने के दो दिन बाद सामने आए इसके विवरन में उलेक किया गया है कि आरूपियों लोग सुबा में सदन के बीचों बीच पीला धुआ पहलाने की योजना मनाई थी FIR में ये भी पताया गया है कि विजितर पास के माध्यम से संसद में सागर शर्मा और मनरोंजन डी ने प्रवेश किया था उसके माय पेर के जूते के अंदर तलवे को काटने पर एक कैविटी बनी हुई पाई गई इस कैविटी को साहरा देने के लिए नीचे अत्रीक्त रबर सोल लगा गया था इससे जूतों के सोल की मोटाई बड़ी हुई पाई गई संसत की सुरक्षा में सेंद मामले में सरेंडर करने वाले लले जहा को लेकर लले जहा के पुराने पडोसियों ने बताया है कि वो कोलकाता के बड़ा बाजार इलाके में इस थानिये बच्चों को पढ़ाया करते थे पडोसि ने बताया जहां शांत सुभाविज के इंसान थे और अपने काम से काम रखा करते थे दो साल पहले ही उन्होंने ये इलाका छोड़ दिया था उनके एक पडोसि ने कहा उन्हें हम टीचर की तरह जानते थे कुछ साल पहले वो इस इलाके में आये थे अकेले ही रहते थे वो लोगों से बहुत कम मार्थ करते थे कभी कबार मेरे दुकान पर चाय पीने आते थे वो बहुत लो प्रफायल रहते थे एक दिन आचानक वो यहां से चले गए और फिर कभी नहीं लोटे उनके एक अन्य पडोसी ने PTI को बताया कि ललित जागे पिता उस इलाके में वाच्मैन की नौकरी करते थे ललित दो साल पहले उत्तर 24 परगना के बागूई आटी चले गए थे शेफसेना यूबिटी की सांसद प्रिंका चतुरवेदी ने कहा कि इस मामले में कोई राज़िती नहीं है यह समझ नहीं आ रहा कि इतनी सुरक्षा के बाद भी कैसे यह लोग आ गए साथ सुरक्षा कर्मियों को सस्पेंड किया गया है 14 सांसद भी निश्खाचित कर दिये गये हैं हमारा गुना यह है कि हम चर्चा चाहते हैं उन्होंने कहा कि हमारी केंदर सरकार राज़िती कर रही है और हम चर्चा चाहते हैं कॉंग्रेस पार्टी के संसद की सुरेश ने कहा कि हमारी डिमान जायज है यह अटैक लोगसुबा चैम्मायर के अंदर हुआ है और बहुत सीरियस है पीम या ग्रीमंत्री सदन में इस मसले पर बयान दें कॉंग्रेस अद्यक मलिकाजुन खडगी ने शुक्रबार को केंदे ग्रीमंत्री अमेशा से पूछा कि वो सुरक्षा उलंगन के मुद्दे पर संसद में बयान क्यों नहीं दे रहे हैं वलकि टीवी चनलों को इंटर्व्यू दे रहे हैं उन्होंने ये भी पूछा कि क्या सं संसद और उसके संसदों की सुरक्षा में भारी चूक पर वैपक्षी संसदों को अभैद रूप से निलमित करना कि इस तरह करने आया है लोकसबा की सुरक्षा में सेंद पर कॉंग्रेस संसद प्रमो तिमारी ने कहा सरकार जम्यदार है पत खाली पड़े हैं केंद्रे ग्रीमंत्री सदन के सामने बयान नहीं दे रहे हैं ये सदन की अब मानना है इसके खलाफ आवाज उठाने वालों को दिलमित किया जा रहा है और पास जारी करने वाले सांसद के खलाफ कोई कारवाई नहीं की जा रही है संसद की सुरक्षा में चूक की घटना पर शिपसेना यूबिटी संसद संजेराउत ने कहा कि इंद्रे ग्रीमंत्री अमिशा को देश को बताना चाहिए कि इसमें क्या राजरीती है सुप्रीम कोट ने सांसदी के निशकाशन के फैसले को चुनौती देने वाली महुआ मोत्रा की अगले साल 3 जनवरी तक के लिए टाल दिये इस आजका में महुआ मोत्रा ने अपनी निशकाशन को सुप्रीम कोट में चुनौती दिये एथिक्स कमेटी की रिपोर्ट के बाद लोकसभा में उनके निशकासर से सम्मंदित प्रस्ताव को पारित किया गया था एथिक्स कमेटी ने महुआ मोईत्रा को एक कारोबारी से अवे तरीके से तोफ़े और लाब लेने का दोशी करार दिया था और उनकी मेंबर्शिप रद करने की सिफारिश की थी सुप्रीम कोट ने शुक्रबार को शाही इदगा किष्ण जन्महुई विवाद में इलाबाद हाई कोट की ओर से दिये गए फैसले को इस्तगित करने से इनकार करतिया है इलाबाद हाई कोट ने कल इस मामले में कोट की निगरानी में एक सर्वे करानी के लिए दायर की आजका को सुईकार कर लिया शाही इदगा मस्जिद और सुन्नी वक बोड ने इसी फैसले को सुप्रीम कोट में चुनौती दी थी इसके तहत विवादत छेत्र में एडवोकेट कमिशनर्स की तीन सदस्य समित्य की ओर से सर्वे करके तथे जुटाए जाने हैं इस मामले में हिंदू पक्ष के वकील विश्णू शंकर जैन ने कहा सुप्रीम कोट ने इस प्रक्रिया पर विराम लगाने से इंकार कर दिया है खादि सुरक्षय और पोशन पर संयुक्त राष्ट की 2023 की रिपोर्ट में कहा गया है कि 74 दश्मलब एक फीसिती भारतिये या भारत के एक अरब से अधिक लोग 2021 में स्वस्त आहर का इंतजाम करने में असमर्द थे यह आकड़े भारत सरकार के उस दावे पर सबाल उठाते हैं कि देश में केबल 81 दश्मलब 3 करों लोगों को ही खादि साहिता की जरूरत है ता टेलिग्राफ के मताबिक संयुक्त राष्ट की पांच एजिंसियों की ये रिपोर्ट इस सब्ता की शुरुआत में जारी की ग भारत में अलप पोशितों के अनुपात की गण्णा करने के लिए किया गया है जो ना केबल घलत और अनेथिक है बलकि इसमें इस प्रश्च पूर्वाग्रे की बू आती है रफाल लड़कु विमान का मुद्दा फिर से बाहर आ गया है फ्रेंच वेबसाइट मीडिया पार्टनर रिपोर्ट छपी है कि मोदी सरकार फ्रांस में न्यूक्त राफेल डील में ब्रश्च चार के आरोप की जांच कर रहे प्रोसीक्यूशन जज के काम में अर्चन भारत के साथ आप्राधिक मामलों पर सयोग में चनोतियों पर प्रकाश जाला था उन्होंने नोट में कहा था कई मामलों को हमारे भारतिय साज़धारों द्वारा बहुत लंबी देरी से अक्सर अधूरे तरीके से निवटा जाता है वहीं यां मीडिया पार्ट की जानकार पद की शपत ले लिए राजिपाल कलाज मिश ने उन्हें पद और गोपिनियता की शपत दिलाई उप मुख्यमंत्री के रूप में पहले दियाकुमारी और फिर प्रेम चंद बैरवा ने शपत ली चैपुर के अलबर्ट हॉल में आयोजित शपत ग्रहंट समारू में प्र राजिस्तान के नए मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा की शपत ग्रहंट समारों में शामिल होने के लिए निवर्तमान मुख्यमंत्री अशोग गहलोत भी पहुँचे शपत ग्रहंट समारों में वो अपने राजनीतिक प्रतिवन्दी और केंद्री मंत्री गजिंदर शिंग शेखाबत के बगल में बैठे शेखाबत के दूसरी तरफ वसंदर राजे सिंध्या भी बैठी थी अशोग गहलोत बीजेपी के इन दोनों नेताओं से हासी मजा करते हुए देखे गए बता दें गहलोत पिछले दिनों संजीबनी क्रेडिट कोपरेटिव सोसाइटी घोटाल सर्वे के मुताबिक आम नागरिकों के नजरिये से बिरोजगारी एक बड़ा मुद्दा है सर्वे में अलग-अलग राज्यों को लेकर आंकरे बताए गए हैं कि कहां कितने लोग मानते हैं कि हाल में पिछले पांच सालों में बिरोजगारी बढ़ी है उत्तर प्रदेश मे में 90 फीसद करनाटिक में 44 फीसद MP में 54 फीसद राजस्तान में 43 फीसद 36 गण में 49 फीसद तिलंगाना में 79 फीसद हलांकि लोगों का कहिना है इन सब मुद्दों पर भी हिंदु तो भारी पड़ेगा मड़िपुर में मारे गए कुकी जो जनजाती लोगों के शब कांगपोपी जिले में शुकरबार को सामुईक तोर पर दफनाए जाएंगे राजी में होरे हिंसा के विरोध में पूरे कांगपो की जिले में शुक्रबार सुबह 5 बजे से शाम 4 बजे तक 12 घंटे का बंद बोला गया है सदर हिल्स की जंजाती एकता समिती ने जिले के सभी कुकी जोज लोगों से शुक्तुरबार को शोक दिबस मनाने का निर्देश देते हुए कहा कि सभी लोग अपने घर में काला जंडा फैराएं बीबीसी संबादाता दिव्यारे को मिली जनकारी के निस्वार तेरे शबों को कांगपो की जिले के फैजन गाउं में दफना आजाएगा खबर के निस्वार शबों के सामोहिक दफन के कारिक्रम की थीम आप हमारे कल के लिए आज अपना बलिदान करें रखी गई है उत्तपदेश के बांदा की महला जज की वारल चिठी का सुप्रीम कोट ने संग्यान लिया है बांदा की महला जज की चिठी पर सुप्रीम कोट ने दखल दिया और CGI डीवाई चन्दचूड ने इलाबा हाई कोट से उस मामले में स्टेटरस रिपोर्ट मांगी है दरसल बानार जिले की महला सिविल जज ने भारत के मुक्यन आदिश दीवाई चन्दचूर से अपना जीवन समाप्त करनी के अनुमती मांगी थी इस समन्द में उन्हें एक पत्र भेजा है जिसमें जिला जज द्वारा योन उत्कीडन करने का गंभी दारोप भी लगा गया है गुरबार के देरा चीव जज़री दीवाई चन्दचूर ने सुप्रिम कोड के सेकरेटरी जनरल अतुल एम कुरहेकर को इलाबाद हाइ कोड प्रशाशन से स्टेडर्स रिपोर्ट मांगने को कहा है एरजी ने इलाबाद हाई कोट के रजिस्टराड जनरल को पत्र लिख करें महला जज़ द्वारा दी गई सारी शिकायतों की जनकारी मांगे है करीब एक माईने पहले मालदीब ने भारत को अपने सेनकों को वापस बिलाने के लिए का था अब मालदीब भारत के साथ हुए हाईडोग्राफिक सर्वे एग्रिमेंट खत्म करने जा रहा है गुर्बार देराथ मालदीब सरकार ने इस एग्रिमेंट को रिनीव नहीं करने का फैसला किया एग्रिमेंट 7 जून 2024 को एक्सफायर हो जाएगा ये समझोता 2019 में मालदीब आइलेंड के पानी पर रिसर्च करने के लिए हुआ था बतादे चुनाओं के दोरान मौजुदा राश्पती मुहमद मुझी की पार्टी ने इंडिया आउट का भिहान चलाय था और जीतने के बाद वो इस पर एक्टिव हो गए हैं मालदीब सरकार के इस फैसले को इंडिया आउट केंपेंड के साथ जोड़ कर दिखा जा रहा है बता दे मालदीब के मौझूदा राश्पती मुझी चीन समर्थक माने जाते हैं अभिनेता श्रीयस तलपड़े को गुरुबारात को दिल का दौरा पड़ा उनको अस्पताल में भर्ती कराया गया मुंबई के अंधिरिय इलाके के बेलेवी उस्पताल में उनकी एंज्योप्लास्टिक की गई उनकी हालात इस्तिर बताई गई है और अस्पताल के एदिकारियों ने कहा कि वो ठीक हैं एक रिपोर्ट में कहा गया है कि 47 वर्षिय अभिनेता वेलकम टू दे जंगल की शूटिंग कर रहे थे और शाम को उने दिल का दौरा पड़ा बिसेसिया ने पूरु कप्तान मेहनल सिंग धोनी की प्रतिश्चित नंबर 7 जर्षी को रेटायर करने का फैसला किया है यह कदम भारती क्रिकेट में धोनी की विरासत के सम्मान का प्रतिख है जो उनके सन्याद के साथ एक यूग के अंध का प्रतिख होगा पूरु कप्तान ने नंबर 7 पर रहते हुए भारत को सफेन गिन में तीनों आइसे से खताब T20 विशकप 2007, वंडे विशकप 2011 और चेंपिन्स ट्रॉफी 2014 चिताया था ऐसा समझा जाता है कि BCCI ने भारतिय टीम के खिलाडियों से कहा है कि वो भारतिय जर्शी पहनते समय अपनी पीठन पर नंबर 7 नहीं पहन सकते साउथ अफरीका दोरे पर T20 टीम की कमान समाले वाले सूरिकमार यादब को लेकर एक बुरी खबर सामने आई वो साउथ अफरीका के खलाब गुरुबार को खेले गए मुकाबले के दुरान बुरी तरह चोटिल हो गए उनको पैर में चोट लगी जो इतनी गंभीर थी कि उनसे चलते भी नहीं बनना था सूरिया को मेडिकल और बाकी स्टाफ गोद में उठाकर मैदान से बाहर ले गया सूरिया को मैदान से बाहर ले जाने के बाद मुकाबले में इस्टार ओल राउंडर रविंदर जडेजा ने कपता नी समभाली सूरिया ने इस मुकामले में शांदार शतक ये पारी खेली थी अब सूरिया ने चोटक के बाद कहा है मैं अच्छा हूँ मैं चल लहा हूँ अब तक के सुर्खों में इतना ही बाकी ख़परों के लिए बने रहिए सत्तिहने.com के साथ